दोस्तों, यूके में अभी 20 लाख से ज़्यादा वैकेंसीज की ज़रूरत है, जिसमें से 16 लाख वैकेंसीज तो उनको अगले चार महीने में चाहिए। और सबसे ज़्यादा उनको लोगों की ज़रूरत है हेल्थ सेक्टर में, जिसमें उनको चाहिए एक लाख सत्तर हज़ार लोग। फिर आ जाती है हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री, जिसमें चाहिए एक लाख चालीस हज़ार लोग। फिर आ जाते हैं टेक्निकल प्रोफेशनल्स, जिनकी वैकेंसीज टोटल है एक लाख से ज़्यादा। उसके बाद आ जाते हैं factory workers and manufacturing departments, उसमें अस्सी हज़ार से ज़्यादा ओपनिंग्स है करेंटली। फिर आ जाती है रिटेल इंडस्ट्री, जिसमें पिचहत्तर हज़ार से ज़्यादा ओपनिंग्स है। फिर आ जाता है administrative and customer service works, जिसमें सत्तर हज़ार से ज़्यादा ओपनिंग्स है। तो ये जो सेक्टर्स मैंने आपको बताए, इसमें ट्रांसपोर्ट सेक्टर भी है। इन सब में बहुत सारे शॉर्टेज जॉब्स हैं। मतलब अगर आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई करोगे तो आपको इजीली वीज़ा मिल सकता है, प्रोवाइडेड आपके पास अनुभव होना चाहिए। फ्रेशर लोगों को ज़्यादा एंटरटेन नहीं करता है यूके, इसलिए आपको एक साल से ज़्यादा का अनुभव होना ही चाहिए, आप तभी अप्लाई कीजिए। और अगर आपको पाँच साल से ज़्यादा का अनुभव है तो शायद आपको स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। मतलब जो कंपनी आपको हायर कर रही है वही आपका रहने की भी व्यवस्था करेगी, खाने की भी व्यवस्था करेगी और आपकी फ़्लाइट की टिकट को भी देखेगी। लेकिन ये सिर्फ एक्सपर्ट लोगों के लिए जिनका पाँच साल से ज़्यादा का अनुभव है। अभी जैसे मैंने आपको न्यूज़ में बताया था कि पाँच हज़ार से ज़्यादा लॉरी ड्राइवर्स की ज़रूरत है और वो वैकेंसी फिल नहीं हो रही है। पिछले दो महीने में सिर्फ सत्ताईस लॉरी ड्राइवर्स उनको मिले। वहाँ पे पेट्रोल की बहुत शॉर्टेज चल रही है, जिसकी वजह से उनको ये ड्राइवर्स की ज़रूरत है। तो इसी टाइप से बहुत सारी जॉब वैकेंसीज निकल रही है। जो भी शॉर्ट सप्लाई में है उसमें अगर आप अप्लाई करते हो तो आपका जॉब मिलने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो ज़्यादा सोचिए मत, सीवी कवर लेटर बनाइए और अप्लाई करना शुरू कीजिए। अगर आपका high quality CV cover letter है तो आपको एक्सेप्टेंस भी आएगा। दोस्तों, अगर आप अभी मुझसे सीवी कवर लेटर बनवा रहे हो तो मैं आपको फुल प्रोसेस में गाइड कर रहा हूँ। ये ऑफर सिर्फ लिमिटेड टाइम के लिए और मैं सिर्फ कुछ लोगों के साथ ही काम करता हूँ। अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इस टाइप की न्यूज़ मैं डालते रहता हूँ और आपको नई नई जॉब ओपनिंग्स के बारे में भी पता चलता है और कैसे अप्लाई करें वो भी आप सीखते हो।